भारत में इमली का उपयोग काफ़ी लंबे समय से किया जा रहा है। इसका खट्टा और मीठा स्वाद किसी भी व्यंजन को जायकेदार बना सकता है। इसका उपयोग लोग चटनी के रूप में, पानी पूरी का पानी बनाने में और खाने में खटास लाने के लिए करते हैं। इसके अलावा क्या आपको मालूम है कि इमली का इस्तेमाल कई गंभीर बीमारियों से बचाव भी करता है? यही वजह है कि इमली का इस्तेमाल पारंपरिक चिकित्सा में सदियों से चला आ रहा है। दोस्तों, इमली बड़े पेड़ पर लगने वाली एक फली है और इसका वैज्ञानिक नाम है टैमरिंड्स इंडिका। इसे अंग्रेजी में टैमरिंड के नाम से जाना जाता है और इसमें अनेक स्वास्थ्यवर्धक गुण होने के कारण इसका इस्तेमाल एक औषधि के रूप में भी किया जाता है। कई प्राचीन चिकित्सा प्रणालियों में इसकी मदद से अलग-अलग स्वास्थ्य समस्याओं का इलाज किया जाता रहा है। साथ ही घर पर भी कई बीमारियों का इलाज करने के लिए आप इसका इस्तेमाल घरेलू उपचार के रूप में कर सकते हैं। दोस्तों, इमली एक पारंपरिक आयुर्वेदिक दवा है जिसका इस्तेमाल पेट दर्द, पेचिश, कब्ज, हेलमिंथ संक्रमण जैसी पेट से जुड़ी बीमारियों को ठीक करता है। वहीं दूसरी ओर दोस्तों, ये घाव भरने में, मलेरिया, बुखार, सूजन और आंखों से संबंधित बीमारियों को ठीक करने में भी प्रयोग में लाई जाती है। अगर हम बात करें दोस्तों इसके औषधीय गुणों की, तो दोस्तों इसमें फाइटोकेमिकल्स की मौजूदगी होती है। इसके अलावा दोस्तों इसमें एंटीबैक्टीरियल, एंटीऑक्सीडेंट, एंटी मलेरियल और एंटी एस्थमेटिक जैसे प्रभाव भी देखने को मिलते हैं। इतना ही नहीं दोस्तों, इमली में लीवर संरक्षण, हृदय संरक्षण और पेट साफ करने वाले गुण भी पाए जाते हैं। तो आइए एक बार नज़र डालते हैं कि इमली के क्या-क्या फ़ायदे होते हैं। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, जिससे कि आपको हमारी आने वाली वीडियोस भी मिलती रहें। दोस्तों, इमली का जो सबसे पहला यूज़ होता है वो होता है वजन घटाने में। इमली के बीज में दोस्तों ट्रिप्सिन इनहिबिटर गुण पाए जाते हैं, जो कि खास गुण मेटाबॉलिक सिंड्रोम को दोस्तों ये खास गुण मेटाबॉलिक सिंड्रोम यानी कि high blood sugar, high cholesterol, high blood pressure, high triglyceride और मोटापा संबंधी समस्याओं को दूर करने की क्षमता रखते हैं। साथ ही ये भूख को कम करते हैं, जिससे वजन कम करने में मदद मिलती है। इसका दूसरा उपयोग है दोस्तों पाचन क्रिया को ठीक करने में। दोस्तों इमली में कुछ ऐसे पोषक तत्व पाए जाते हैं जो पाचन में सहायता करते हैं। दोस्तों ये तत्व हमारे डाइजेस्टिव जूस यानी कि बाइल एसिड को प्रेरित करने का काम करते हैं, जिसके चलते हमारी पाचन क्रिया पहले से और बेहतर तरीके से काम करने लगती है। दोस्तों इसका अगला जो उपयोग है वो है हृदय के लिए। कोरोनरी हार्ट डिजीज़ यानी हृदय संबंधी समस्याओं के लिए दोस्तों फ्री रेडिकल्स को भी जिम्मेदार माना जाता है। वहीं इमली में दोस्तों शक्तिशाली एंटीऑक्सीडेंट गुण पाए जाते हैं जो फ्री रेडिकल्स के हानिकारक प्रभाव से हृदय की सुरक्षा करते हैं। इमली के अर्क का सेवन दोस्तों आर्टरी वाल्व में फैट और प्लाक जमने की क्रिया में बाधा डालता है, जिससे एथेरोस्क्लेरोसिस दोस्तों जैसे हृदय रोग का जोखिम कम हो जाता है। अगर दोस्तों हम इसके कुछ और बेनिफिट्स की बात करें तो दोस्तों ये हमारी इम्यूनिटी को भी मजबूत करता है। इमली में दोस्तों कुछ मात्रा में विटामिन सी होता है, जो कि हमारी प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने में प्रभावी और उपयोगी पोषक तत्व माना गया है। साथ ही दोस्तों इमली के बीज में पॉलीसेकेराइड तत्व पाए जाते हैं, जो शरीर में प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ा सकते हैं। दोस्तों इसका अगला उपयोग किया जाता है गठिया के इलाज में। इमली के दोस्तों औषधीय गुण गठिया के लक्षण को कम करने में भी फायदेमंद देखे गए हैं। इमली में कुछ ऐसे पोषक तत्व पाए जाते हैं जिनमें एंटी अर्थराइटिस यानी कि गठिया से बचाव की क्षमता होती है। इसके अलावा इसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी यानी कि सूजन को कम करने वाले गुण भी पाए जाते हैं। ऐसे में गठिया के दौरान अगर आप इमली का सेवन करते हैं तो गठिया से जुड़े लक्षणों को आप कम करने में मदद कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों इसका उपयोग लिवर संबंधी समस्याओं और पीलिया को ठीक करने में भी किया जाता है। इमली में दोस्तों हेपेटोप्रोटेक्टिव यानी कि लीवर की सुरक्षा देने वाला प्रभाव भी पाया जाता है, इसलिए इमली को लीवर के लिए कारगर खाद्य पदार्थ माना गया है। दोस्तों इमली की पत्तियों में हेपेटोप्रोटेक्टिव गुण मौजूद होते हैं जो हानिकारक तत्वों से लीवर की सुरक्षा करते हैं। ऐसे में पीलिया के दौरान दोस्तों या लीवर संबंधी समस्याओं में आप डॉक्टर से सलाह लेकर इसका प्रयोग करना शुरू कर सकते हैं। दोस्तों ये हाई ब्लड प्रेशर के लिए भी बहुत अच्छा माना गया है। दोस्तों इमली में ऐसे पोषक तत्व पाए जाते हैं जो कोलेस्ट्रॉल को कम करने का काम करते हैं। कोलेस्ट्रॉल की अधिकता दोस्तों हाई बीपी के जोखिमों को बढ़ा सकती है, इसलिए ऐसा माना जाता है कि इमली का उपयोग हाई बीपी में मददगार हो सकता है। इसके अलावा दोस्तों त्वचा को अच्छा रखने के लिए भी इसका प्रयोग किया जाता है। वहीं बालों के स्वास्थ्य के लिए भी दोस्तों ये अच्छा माना गया है, यानी कि जो लोग जिनके बाल झड़ रहे हैं दोस्तों वो भी इसका प्रयोग कर सकते हैं, क्योंकि इसमें प्रचुर मात्रा में विटामिन सी, राइबोफ्लेविन और जिंक पाया जाता है। इन तीनों तत्वों की कमी से ही दोस्तों हमारी बाल संबंधी समस्याएं देखने को मिलती हैं। ऐसे में बालों के झड़ने को रोकने के लिए भी आप इमली का प्रयोग कर सकते हैं और त्वचा को अच्छा रखने के लिए भी दोस्तों आप इमली का प्रयोग कर सकते हैं, क्योंकि इसमें एक मॉइस्चराइजिंग प्रभाव देखने को मिलता है जो हमारी त्वचा को स्वस्थ बनाए रखने का काम करता है। आइए दोस्तों अब एक बार नज़र डालते हैं इसके कुछ नुकसान के ऊपर। दोस्तों नियमित रूप से इमली का उपयोग करने पर दांतों को नुकसान पहुंच सकता है, क्योंकि इमली में एसिडिक तत्व भी होते हैं। ये तत्व दंत क्षरण का कारण बनते हैं, यानी कि दांतों की सतह को नुकसान पहुंचा सकते हैं। ऐसे में बहुत ज़्यादा मात्रा में इमली का सेवन करने से आपको बचना है। दोस्तों एस्पिरिन, आइबुप्रोफेन का अगर आप सेवन कर रहे हैं तो इमली का उपयोग आप बिल्कुल भी ना करें। इमली इन दवाओं के असर को प्रभावित कर सकती है। अगर आप इसमें से किसी भी दवा को ले रहे हैं तो इमली का प्रयोग करने से बचें। वहीं वो महिलाएं दोस्तों जो गर्भवती हैं या जो बच्चों को स्तनपान कराती हैं, उन्हें भी इमली के सेवन से बचना चाहिए।
क्योंकि दोस्तों ऐसे में इसके दुष्प्रभाव देखने को मिल सकते हैं, जिससे आपके बच्चे के ऊपर इसका प्रभाव पड़ सकता है। तो दोस्तों ये कुछ ऐसे लाभ थे जो कि आप इमली के प्रयोग से ले सकते हैं। लेकिन दोस्तों हम आपको सलाह देना चाहेंगे कि अगर आप किसी भी गंभीर समस्या से जूझ रहे हैं या समस्या बहुत ज़्यादा बढ़ी हुई है तो डॉक्टर की सलाह के बगैर कोई भी उपचार लेने से बचें। डॉक्टर की सलाह के बाद ही दोस्तों आप इन उपचार के लिए आगे बढ़ें। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर भी ज़रूर करें। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।